नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हरियाणा विधानसभा चुनाव से पहले रानिया पूर्व विधायक रणजीत सिंह चौटाला भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलें खड़ी कर रहे हैं। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी ने विधानसभा चुनाव के लिए पहली प्रत्याशियों की पहली सूची जारी कर दी है। बीजेपी की लिस्ट आते ही पार्टी में भगदड़ मच गई। दरअसल कई नेताओं ने टिकट कटने से नाराज होने की वजह से पार्टी छोड़ने का फैसला ले लिया। इसमें से कई अपने पद से इस्तीफा भी देते हुए नजर आए। इस कड़ी में रानिया विधानसभा से भाजपा द्वारा टिकट नहीं देने से नाराज रणजीत सिंह चौटाला ने भी मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने कहा कि मैं हर हाल में रानिया विधानसभा सीट से चुनाव लड़ूंगा। इतना ही नहीं, आपको ये भी बता दें कि रणजीत सिंह चौटाला ने एक ही सीट की मांग की और साथ ही साथ ये दावा किया कि मैं वहीं से चुनाव लड़ूंगा। अब रानिया विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी की सहमति बनती हुई नजर नहीं आ रही है और इस बीच देखा जाए तो रणजीत सिंह चौटाला को लेकर ये भी दावा किया जा रहा था कि उन्हें डबवाली विधानसभा सीट से भी चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है, लेकिन ऐसा होना मुमकिन नज़र नहीं आ रहा है। इस लिहाज से देखा जाए तो रणजीत सिंह चौटाला ने खुद ये कह दिया है कि किसी और सीट से नहीं बल्कि रानिया सीट से ही चुनाव लड़ूंगा और ये दावा रणजीत सिंह चौटाला का भारतीय जनता पार्टी पर भारी पड़ता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि अगर रणजीत सिंह चौटाला निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरे तो वो समर्थक जो भारतीय जनता पार्टी में रणजीत सिंह चौटाला के शामिल होने के बाद नाराज़ हो गए थे, अब वही विधायकों की चर्चा की जाए या चर्चा की जाए जनता की, तो सीधे तौर पर रानिया विधानसभा सीट पर अब दबाव रणजीत सिंह चौटाला ने बना दिया है। अपने समर्थकों को खुश करते हुए रणजीत सिंह चौटाला नजर आएंगे या फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ बनेंगे या फिर भारतीय जनता पार्टी को अलविदा कह देंगे। क्या लगता है आपको? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें।